हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोग के लिए लेके आया हूं केमिस्ट्री के अंदर कितने टाइप की बॉन्डिंग होती है। अपने पास तीन टाइप की बॉन्डिंग देखने को मिलती है, ionic bond, covalent bond और कोऑर्डिनेट बॉन्ड। Ionic Bond जो होता है वो आज मैं आप लोग को बताने वाला हूं। Ionic Bond में अपन देखते हैं ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन। एक एटम अपना इलेक्ट्रॉन लूज करने वाला है, दूसरा एटम उसी इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा, और ये जो लेन देन है इसी लेन देन को अपन क्या बोलेंगे, Ionic Bond बोलेंगे। तो आ जाइए फटाक से देखते हैं। और ये एटम्स इन इलेक्ट्रॉन्स का लेन देन क्यों करते हैं, अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए। और जब भी अपन बात करें तो यहां पर दो तरीके के एटम पाए जाते हैं, एक होता है मेटल, एक होता है नॉन मेटल। मेटल अपना इलेक्ट्रॉन लूज करता है किसको, नॉन मेटल को। इसकी वजह से नॉन मेटल का ऑक्टेट भी कंप्लीट हो जाता है, साथ ही साथ मेटल का ऑक्टेट भी कंप्लीट हो जाता है, और इनके बीच में एक रिजल्टेंट बॉन्डिंग होती है जिसका नाम है Ionic Bond. तो ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन की वजह से बनता है हमारा ionic bond. Thank you so much.